studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
दोस्तों, क्या आपको याद है कि एक दौर हुआ करता था जब अगर हमारा कोई रिश्तेदार कुछ चंद दिनों के लिए विदेश से हुआ था तो हम सब उसे अपनी ही एक उपलब्धि की तरह समझते थे, जहां हम अपने स्कूल, कॉलेज और मोहल्ले वालों को भी बात बढ़ चढ़कर बताते थे कि हमारे मामा, चाचा, भैया, दीदी अमेरिका, दुबई या हांगकांग होकर आए हैं। दोस्तों, बस इतना ही नहीं, देखा जाए तो पूरे परिवार में उस फॉरेन रिटर्न व्यक्ति की पहचान ही कुछ अलग होती थी। और कई बार तो 4 से 8 दिन की फॉरेन ट्रिप्स में ही कुछ लोगों का बोलने, बात करने का तरीका या फिर एक्सेंट ही पूरा बदल जाता था। और ऐसा हो भी क्यों ना, आफ्टर ऑल उस टाइम विदेश जा पाना और यहाँ तक कि इसके बारे में सोचना भी सबके बस की बात नहीं होती थी। दोस्तों, विदेश जाने की तो बात ही छोड़िए, हम में से अधिकतर के लिए एक बार फ्लाइट में बैठना भी सपने की तरह होता था। लेकिन क्या आपने गौर किया कि बीते कुछ टाइम में न केवल इंस्टाग्राम ट्रेंड्स में बल्कि हमारे आसपास के लोगों, दोस्तों और रिश्तेदारों में भी फॉरेन ट्रिप्स का बढ़ता क्रेज देखा जा सकता है। यहाँ तक कि शादी के बाद सो कॉल्ड हनीमून ट्रिप्स में भी कश्मीर, शिमला या गोवा जाने वाले कपल्स भी आजकल फॉरेन डेस्टिनेशंस का मन बना रहे हैं। और यही वजह है कि भारतीयों द्वारा जुलाई 2023 के बीच में सर्च्ड फ्लाइट्स के डेटा के आधार पर बनाई गई लिस्ट में आपको दुनिया भर के डेस्टिनेशंस देखने को मिलते हैं। ऐसे में अगर आप आज तक किसी ऐसी ट्रिप पर ना भी गए हो तब भी इस बात की प्रबल संभावना है कि आप ऐसे कुछ लोगों को जरूर जानते होंगे जिन्होंने बीते कुछ सालों में यूएस, यूरोप और दुबई का नहीं तो बाली, थाईलैंड या मालदीव्स का ही सही, लेकिन कोई ना कोई फॉरेन ट्रिप जरूर किया होगा। और ऐसा हम दावे के साथ इसलिए कह रहे हैं क्योंकि इसी साल जून में रिलीज्ड रिपोर्ट्स के मुताबिक एशिया में सबसे ज्यादा इंटरनेशनल ट्रैवलर्स इंडिया से ही हैं। दोस्तों, यही नहीं, रिसेंट स्टडीज बताती हैं कि भारतीयों के इसी क्रेज के चलते साल 2024 तक भारत से इंटरनेशनल टूरिज्म का मार्केट 2024 तक बढ़कर 42 बिलियन डॉलर्स के मार्क को क्रॉस करने वाला है। इंडियंस के इसी क्रेज को देखते हुए ये अनुमान लगाया जा रहा है कि बीते कुछ सालों के कंपैरिजन में इस साल कहीं अधिक भारतीय अपना न्यू ईयर किसी फॉरेन लोकेशन पर ही मनाएंगे। इसी दिशा में दिल्ली का इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट भी बीते साल ही दुनिया के 10 सबसे बिजिएस्ट एयरपोर्ट्स में से एक बन गया, जिसके बारे में एयरपोर्ट काउंसिल इंटरनेशनल का डेटा भी बताता है कि यहाँ से बीते साल लगभग 6 करोड़ पैसेंजर्स ने उड़ान भरी। मगर इन सब के बीच प्रश्न ये उठता है कि आखिर इसके पीछे के कारण क्या है और आखिर इंडियंस के इंटरनेशनल ट्रिप्स इतनी तेजी से क्यों बढ़ते जा रहे हैं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम इसी टॉपिक पर आपसे चर्चा करेंगे। ये video UPSC mains GS paper first के इंडियन सोसाइटी, जीएस पेपर 2 के फॉरेन पॉलिसी और जीएस पेपर 3 के इकोनॉमी से रिलेटेड सेक्शन के लिए भी इंपॉर्टेंट है। स्वागत है आप सभी का studyiq में। अनुराग पांडे नाम है हमारा और ऐसी तमाम लेटेस्ट खबरों की अपडेट के लिए आप मेरे सोशल मीडिया हैंडल से जुड़ सकते हैं। दोस्तों, अगर हम इंडियन गवर्नमेंट की पॉलिसीज पर नजर डालें तो हम पाएंगे कि बीते कुछ सालों में पासपोर्ट इश्यूएंस को लेकर देश में एक नई क्रांति आई है, जहां डिजिटल इंडिया इनिशिएटिव के अंडर ऑनलाइन एप्लीकेशन और डिजीलॉकर जैसी ई गवर्नेंस सर्विसेज के इस्तेमाल से पासपोर्ट एप्लीकेशन प्रोसेस को काफी फास्ट और हैसल फ्री बना दिया गया है, जिससे जहां साल 2015 में पासपोर्ट इश्यूएंस के काम में 3 से 4 हफ्ते का समय लग जाता था, वहीं अब ये काम 8 से 10 दिनों के भीतर हो जाता है। यहाँ तक कि इसी साल मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स के द्वारा M passport policy app भी रिलीज किया गया है, जिससे पासपोर्ट के लिए जरूरी पुलिस वेरिफिकेशन भी 3 से 5 दिन के भीतर हो जाएगा, जबकि पहले पासपोर्ट एप्लीकेंट को इसी के लिए हफ्तों का इंतजार करना पड़ता था और कभी कभी तो उन्हें इस वेरिफिकेशन के लिए घूस तक का सहारा लेना पड़ता था। दोस्तों, बस यही नहीं, पासपोर्ट एप्लीकेंट्स की सहूलियत को ध्यान में रखते हुए गवर्नमेंट ने देश भर में पासपोर्ट इशूइंग ऑफिसेज में भी बढ़ोतरी की है, जहां साल 2014 में देश में केवल 153 पासपोर्ट इशूइंग ऑफिसेज थी, वहीं अब ये बढ़कर 521 हो चुकी हैं। साथ ही सरकार की कोशिश है कि जल्द से जल्द देश भर की सभी 543 कॉन्स्टिट्यूएंसीज में अपना अलग पासपोर्ट सेवा केंद्र स्टैब्लिश किया जाए, जिससे खासतौर पर नॉर्थ ईस्ट इंडिया और रूरल एरियाज के लोगों को भी अपने पासपोर्ट्स के लिए फार फ्लंग लोकेशंस तक ना जाना पड़े। यही वजह है कि अगर हम मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स का डेटा उठाकर देखें तो हम पाएंगे कि बीते एक डिकेड में मिनिस्ट्री ने 10 करोड़ से ज्यादा पासपोर्ट्स इशू किए हैं, जहां कोविड पैंडेमिक के दौरान साल 2020-21 का साल छोड़कर साल 2014 से ही पासपोर्ट इशुएंस में लगातार बढ़ोतरी देखी जा सकती है, जिसके चलते साल 2014 में 91 लाख से लेकर यह आंकड़ा साल दर साल बढ़ते हुए अकेले 2023 में 1.6 करोड़ से अधिक पासपोर्ट्स इशू किए गए हैं, जो कि साल 2022 के कंपैरिजन में 16% से भी ज्यादा है। दोस्तों, वीडियो को कंटिन्यू करें उससे पहले आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट अपडेट है। दोस्तों, प्रीलिम्स को यूपीएससी की परीक्षा का आयरन गेट माना जाता है। इस एग्जाम का सिलेक्शन रेट 1% से भी कम है। इसी मुश्किल को समझते हुए studyiq आपके लिए लाया है SIP plus यानी success in prelims plus programme, जिसके अंतर्गत मात्र 90 दिनों में आप प्रीलिम्स के आयरन गेट को क्रॉस करने में सक्षम हो जाएंगे, क्योंकि इस प्रोग्राम में आपको भारत की सबसे बेहतरीन फैकल्टीज से 200 प्लस आवर्स की लाइव रिवीजन क्लासेस मिलेंगी और इन लेक्चर्स के बाद आपको रिवीजन बुकलेट्स भी मिलेंगी, जिससे आप स्टैटिक और करंट कंटेंट को रिवाइज कर पाएंगे। साथ ही इसमें CSAT की वर्कशॉप्स, UPSC simulator test और ऑल इंडिया ओपन टेस्ट भी शामिल हैं। साथ ही कोर्स में सभी NCERTs और स्टैंडर्ड टेक्स्ट बुक्स को भी कवर किया जाएगा। दोस्तों, अगर अभी आप इस कोर्स को ज्वाइन करते हैं and ANLIVE coupon code का इस्तेमाल करते हैं तो इस कोर्स को मात्र 7499 के सुपर डिस्काउंटेड प्राइस में एक्सेस कर सकते हैं। इस कोर्स से रिलेटेड सभी इंपॉर्टेंट लिंक्स आपको पिन कमेंट और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। तो आइए वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। दोस्तों, भारतीयों के बीच फॉरेन टूरिज्म का बढ़ता क्रेज केवल अवेलेबिलिटी ऑफ पासपोर्ट की वजह से नहीं है, बल्कि इसकी एक बड़ी वजह यह भी है कि आज फॉरेन टूरिस्ट डेस्टिनेशंस अपनी बाहें फैलाकर भारतीयों का स्वागत कर रही हैं। यही वजह है कि जहां एक और साल 2020 में पैंडेमिक के हाइट पर इंडियंस के पास केवल 23 नेशंस का एक्सेस था, वहीं आज 60 से भी ज्यादा देश भारतीयों को वीजा फ्री या visa on arrival facilities provide कर रहे हैं। दोस्तों, भारतीयों के बीच थाईलैंड ट्रिप की बढ़ती मांग को देखते हुए थाईलैंड ने इंडियंस के लिए 6 मंथ्स के लिए वीजा फ्री एंट्री अनाउंस कर दी है। कुछ इसी तरीके से इंडोनेशिया, वियतनाम और श्रीलंका भी भारतीयों को वीजा फ्री एंट्री प्रोवाइड कर रहा है। इसी कड़ी में हाल ही में मलेशिया ने भी इंडियन लीजर और बिजनेस ट्रैवलर्स के लिए एक साल तक वीजा रिक्वायरमेंट्स को एलिमिनेट कर दिया है, जहां मलेशिया की टूरिज्म मिनिस्ट्री का यह मानना है कि उनके इस फैसले से भारत से मलेशिया आने वाले टूरिस्ट में 30 से 40% की बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। इन सब के अलावा रिसेंटली ईरान और केन्या ने भी Indian Travelers के लिए अपने वीजा रिस्ट्रिक्शंस को रिमूव कर दिया है। जाहिर है कि इन देशों के इस फैसले के पीछे सबसे बड़ा कारण यह है कि आज ग्लोबल लेवल पर भारत का डिप्लोमेटिक स्टेटस और भारतीयों का वर्चस्व बढ़ता जा रहा है, जिसके चलते देश के पोटेंशियल टूरिस्ट को सब अपने यहाँ पर अट्रैक्ट करना चाहते हैं। हालांकि अगर हम आज की स्थिति को देखें तो वीजा की नीड के बिना ही number of foreign travel destinations में एक्सेस के आधार पर तैयार होने वाले हेनली पासपोर्ट इंडेक्स में इंडियन पासपोर्ट की रैंकिंग काफी नीचे यानी कि 80th पायदान पर है, जिसका एक बहुत बड़ा कारण बहुत से देशों में established health advisories, security concerns और भारतीयों के खिलाफ अंडरलाइंग पोस्ट कॉलोनियल बायसेस को भी माना जाता है। इन सब के अलावा अगर हम आंकड़ों पर नजर डालें तो हम पाएंगे कि साल 2022 में भारतीयों ने 280 करोड़ से ज्यादा रुपए सिर्फ रिजेक्टेड वीजा एप्लीकेशंस पर ही खर्च कर दिए हैं, यानी कि ऐसी इंटरनेशनल ट्रिप्स पर जो कि कभी हुई ही नहीं। दोस्तों, ये बात सच है, ऑस्ट्रेलिया, EU, UK और यूएस जैसे डेवलप्ड देशों का ट्रैवल वीजा पाना आज भी इंडियन पासपोर्ट होल्डर्स के लिए टेढ़ी खीर बना हुआ है। लेकिन एक्सपर्ट्स का मानना है कि जैसे जैसे इंडियन इकोनॉमी और डिप्लोमेटिक रिलेशंस स्ट्रांग होंगे, Indian Travelers के लिए बाधाएं और भी तेजी से खत्म होती जाएंगी। और इसका सबसे बड़ा कारण यह है कि आज सारी दुनिया को अपनी ग्रोथ के लिए भारतीयों और खासतौर पर उसके युवा वर्ग की जरूरत है। ऐसे में हम ये कह सकते हैं कि किसी भी देश के टूरिज्म सेक्टर की ग्रोथ की चाबी Indian Travelers के हाथों में है। साथ ही अगर भारत को अपने पासपोर्ट इंडेक्स को बेहतर करना है तो उसे भी अपने दरवाजे बाहरी देशों के लिए खोलने होंगे, और ऐसा इसलिए है क्योंकि आज की स्थिति में भारत केवल 4 देशों के पासपोर्ट होल्डर्स को ही प्रायर वीजा के बिना अपने देश में आने की आजादी दे रहा है। ऐसे में एक्सपर्ट्स का मानना है कि अगर भारत भी चाइना की तरह अपनी टूरिज्म वीजा पॉलिसी को लिबरल बनाने की ओर ध्यान दे तो ये Indian Travelers के लिए भी नई संभावनाएं खोलने में सहायक होगा। दोस्तों, कोविड के तकरीबन 1.5 से 2 साल तक पूरे तरीके से आइसोलेटेड रहने और राइजिंग डेथ काउंट के बीच मेंटल स्ट्रेस के चलते सारी दुनिया में एक नया ट्रेंड देखने को मिल रहा है, जिसके चलते खासतौर पर युवा वर्ग के बीच एक्सटेंसिव टूरिज्म का क्रेज बढ़ता जा रहा है। देखा जाए तो सोशल साइंटिस्ट इस फेनोमिना को रिवेंज टूरिज्म कह रहे हैं, जहां एक्सपर्ट्स का कहना यह है कि आज का यूथ इस तरीके से टूरिज्म कर रहा है कि मानो कोविड के 2 सालों की भड़ास निकाल रहा हो या सोशल मीडिया ट्रेंड्स में एक दूसरे को पछाड़ने की कोशिश में हो। लेकिन इंडियंस के बीच Global Tourism के इस राइजिंग फेनोमिना को एक बड़ा कारण भारतीयों की बढ़ती स्पेंडिंग कैपेसिटी और राइजिंग एस्पिरेशंस भी हैं, जहां वो टूरिज्म पर दिल खोल कर खर्च कर रहे हैं। यहां तक कि इसी साल ऑनलाइन लोनिंग प्लेटफॉर्म पैसा बाजार द्वारा कंडक्टेड एक सर्वे के मुताबिक अप्रैल से जून 2023 के बीच 3 महीनों में पर्सनल लोन लेने वाले 24 एप्लीकेंट्स ने ये लोन ट्रैवलिंग के उद्देश्य से लिया था, जिसका सीधा सा मतलब यह है कि आज इंडियंस घूमने का शौक पूरा करने के लिए अपनी जेब की भी परवाह नहीं कर रहे हैं। ठीक इसी तरीके से hotel and travel booking platform bookings.com की एक रिपोर्ट हमें यह बताती है कि एशिया पैसिफिक रीजन में हांगकांग के लोगों के बाद इंडियंस ही सबसे ज्यादा कॉन्फिडेंट ट्रैवलर्स के रूप में उभर रहे हैं। दोस्तों, इन सब के अलावा भारत और भारत से इंटरनेशनल डेस्टिनेशंस की ओर जाने वाले लो कॉस्ट कैरियर्स जैसे कि एयर इंडिया और इंडिगो आदि ने भी न केवल भारत के भीतर बल्कि उसके आउटबाउंड टूरिज्म की ग्रोथ में एक पिविटल रोल प्ले किया है। दोस्तों, यही वजह है कि अगर हम भारतीयों के ओवरसीज ट्रैवल के चलते फॉरेन एक्सचेंज के आउटफ्लो पर नजर डालें तो हम पाएंगे कि आरबीआई की लिबरलाइज्ड रेमिटेंस स्कीम के अंतर्गत फाइनेंशियल ईयर 2023 में अब तक का सबसे ज्यादा 13.7 बिलियन रेमिटेंस देश के बाहर भेजा गया है। ऐसे में जाहिर है कि Indian Travelers ने अपने जो पंख फैलाए हैं वो आने वाले वक्त में और भी ज्यादा फैलेंगे।
यही वजह है कि प्रोजेक्शंस ये इंडिकेट करते हैं कि साल 2030 तक Indian Travelers का टोटल एक्सपेंडिचर 410 बिलियन डॉलर के आंकड़े को भी क्रॉस कर देगा, जिससे इंडिया वर्ल्ड टूरिज्म का फोर्थ लार्जेस्ट ग्लोबल स्पेंडर बन जाएगा। दोस्तों, बीते एक दशक में प्रगति के पथ पर बढ़ते भारत और प्रगतिशील भारतीयों ने मिलकर एक लंबा सफर तय किया है और इसी का नतीजा है कि आज का भारतीय एक ग्लोबल सिटीजन बनने की दिशा में अग्रसर है। देखा जाए तो इसी कड़ी में मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स के द्वारा पासपोर्ट सेवा प्रोग्राम 2.0 के अंतर्गत जल्द ही चिप इनेबल्ड ई पासपोर्ट की सुविधा भी शुरू की जा रही है, जिससे आने वाले टाइम में भारतीयों के लिए विदेश जाना और भी आसान हो जाएगा। साथ ही जैसे जैसे भारत में विश्व का वर्चस्व बढ़ेगा, वैसे वैसे भारत और भारतीयों के लिए दुनिया के दरवाजे खुलते जाएंगे। दोस्तों, इसी होप के साथ आज का अपना डिस्कशन एंड करते हैं और ये है आज का हमारा मेंस प्रैक्टिस क्वेश्चन, जिसका जवाब आप हमें इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं।
studyiq IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।